सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं SJVN share के बारे में। अभी स्टॉक में आज के दिन देखा जाए तो यहाँ पे छः परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है और स्टॉक का जो करंट प्राइस चल रहा है अभी वो चल रहा है हंड्रेड एंड नाइनटीन रुपीज़ का। तो यहाँ पे अभी स्टॉक में आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं और, और कितनी गिरावट देखने को मिल सकती है वो डिस्कस कर लेते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे वन ट्वेंटी थ्री रुपीज़ जो है यहाँ पे इसके लिए एक सपोर्ट का काम कर सकता है। उस सपोर्ट को आज के दिन में इसने ब्रेक कर दिया काफ़ी बड़ी कैंडल के साथ। आप देख सकते हो काफ़ी बड़ी कैंडल आई है, उसके साथ यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन हो गया है। और यहाँ पे अब जो नेक्स्ट टारगेट इसके लिए होना चाहिए था वो होना चाहिए था हंड्रेड एंड सेवनटीन रुपीज़ का, वो भी यहाँ पे इसने आज ही के दिन में हमें दे दिया है। तो ये दो टारगेट्स हमें देखने को मिल गए हैं। अब यहाँ पे आगे का सिनेरियो क्या है कि अगर यहाँ पे हंड्रेड एंड सेवनटीन रुपीज़ आज के दिन में ब्रेक हो जाता है, अगर सपोज़ ये यहाँ पे आज के दिन में ब्रेक हो जाता है तो फिर यहाँ पे हमें आगे आने वाले डेज़ में और भी ज़्यादा फॉल देखने को मिल सकता है। और क्या टारगेट निकल के आएंगे उसके लिए फिर एक सौ दस, एक सौ दस से लेके एक सौ आठ के बीच में कहीं टारगेट देखने को मिलेगा अपना पहला। तो उसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पे हंड्रेड एंड सेवनटीन रुपीज़ नीचे की साइड ब्रेक होना चाहिए। तो ये तो बता दिया मैंने आपको डाउन साइड का सिनेरियो, अगर हंड्रेड एंड सेवनटीन ब्रेक होता है नीचे की साइड तो फिर यहाँ पे हमें एक सौ दस, एक सौ आठ ये हमें देखने को मिल सकता है। बट अगर दूसरी सिचुएशन में अगर यहाँ पे क्या होता है आज के दिन में अगर ये इसके ऊपर ही सस्टेन करता है, इसके ऊपर ही क्लोजिंग देता है, वन हंड्रेड एंड सेवनटीन के ऊपर ही क्लोजिंग देता है, और फिर अगले ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे अगर इस एरिया के अराउंड अगर ग्रीन कैंडल्स बनती है इस पूरे एरिया के अराउंड, तो फिर हमारे लिए यहाँ पे क्या है कि एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है। तो अभी क्या है कि अभी अनसर्टेनिटी है काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि सपोर्ट के पास आ चुका है ऑलमोस्ट, यहाँ से नीचे भी ब्रेक कर सकता है, यहाँ से ऊपर भी इसके सस्टेन कर सकता है। तो वो हमें पता चलेगा आज की क्लोजिंग पे। जिस भी हिसाब से क्लोजिंग होती है यहाँ पे फिर शाम को हम इसमें और लेवल्स डिस्कस करेंगे। तो ये अभी फिलहाल के लिए लेवल्स निकल के आ रहे हैं। डाउन साइड का मैंने आपको टारगेट बता दिया है, अप साइड का व्यू अगर क्लोजिंग ऊपर होती है तो फिर हम इसमें आगे डिस्कस करेंगे। सो यही वीडियो थी SJVN share के ऊपर। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।